जन्पर संबल की चंदोसी में SBM और CEO की मौझूदगी में वनवे को लेकर इरिक्षा चालुकों के साथ बैठक आयोजित की गई जन्पर संबल की चंदोसी कोटवाली परिसर में SBM महेश परशाद दिचित और CEO अशोक कुमार सिंग की मौझूदगी में वनवे की वनवे की विवेस्ता लागू की जाईगी इस विशाय में पुलिस यतरादिकारी अशोक कुमार सिंग ने बताया कि शहर में ये रिक्षो के कारण लगने वाले जाम से जन्ता को निजाद दिलाने के लिए वनवे विवेस्ता एक जनवरी से लागू कर दी जाईगी अब यहां पर चंदोर्सी के सभी लोगों का ये शिकायद थी कि यहां पर इस विशा को ज़्याद से चंदोर्सी में बहुत जाम लग रहा है जिसका सबसे बड़ा कारण जानु की समस्या थी इसी के परफेक्श हम लोगों ने आज एक मीटिंग आहूत की थी जिसमें सभी थे यह चंदोर्सी टीसाई और प्रभारी दिक्षक को तवाली इसमें सभी दिक्षक चालकों को बता दिया गया है कि वो लाइसेंस इसका बनवा ले और बनवाने के बात चले और वन वे ट्र रोके तो गाड़ी सड़क के किनारे उतार के रोके ताकि लोगों को आवा गवन में बाधा ना उत्पन नहों हाईवे पे अपनी गाड़ी को न चलाएं यह रिक्षा प्रतिबंदी थे हाईवे पे और 18 साल से कम के जो लरके यह रिक्षा चलाते पाई जाएंगे उनकी गा अधाड देखे नहीं इसके मुझे कोई जानकारी नहीं कि कल कप तान सावे है ते ओओ आय भी होंगे तो अपने किसी कौनसला काम से मुझे इसकी कोई जानकारी यह बहुत पहले से चला है यह दिवाली में भी आपने देखा हो गा कि हम लोगोंने वनवे किया बीच पे किस कानवास वो इंप्लेमेंट नहीं हो सका लेकिन उसको हम एक तारीक से पुरा पूरे चंदोशी बाजार में वन वे ट्रफिक की बेश्चा लागू करती हैं और वो लागू रहेगा आगे पहले इह रिक्सा चालुको ने अगर पालिका में अपने रिश्ट्रेशन कराई ते अ इनका इस तो रिश्ट्रेशन इनका यहां फिज भी होगा पर्सों से फिर इनके यह साब से बात हो गई है गांडी पार्क में वो इनका नंबरीं होगी आधार कार्ट फोटो इसमले के आएंगे और रिश्ट्रम का नाम अंखित किया जाएगा और लाइसेंस इनका इनको ए परेट यह आपिस से बनाई जाएगा